कारी संस्थानों को तबाह किया गया है और कल जो है विहार के उपमुख मंतरी टूइट किये क्या बोले कि बहुत खड़ाब जगह है बहुत विकार जगह है एक तो देखिए थोड़ी सी सरम होनी चाहिए नेता सब को आज सबसे बड़ा समस्या ये है कि उसके आँख में सरम भचाही नहीं है बिल्कुल भी सरम नहीं है यह वही आदमी है जिनके परोशी ने कहा कि पहले तो बड़ा हाल चाल पुस्ते थे जब पानी भर गया घर में तो चुप चाप चोड़ की तरह भाग गया और हमको छोड़ दिये यह परोशी बोला हो जो बार में पटना की उस बिहार में उन्युवस्टी की क्या हालत है बीस हजार बिद्यार्थी और दस टीचर जिस पटना इन्युवस्टी में वो पढ़े हैं उस पटना इन्युवस्टी को कभी इस्त का औक्स्वोड कहा जाता था उस इन्युवस्टी की क्या हालत है आप दूतरे इन्युवस् सिर्फ भारत में नहीं, सिर्फ जेनियों में नहीं, भारत के अलग-अलग विस्विद्यालों में, दुनिया के अलग-अलग देशों में छात्र रोड पे खरे हैं। शिक्षा के सवाल को लेकर के जहां राजनितिक दल और पोजिशन की भूमिका निवाने के लिए तैयार नहीं है वहाँ विद्याक्तियों ने और पोजिशन का भूमिका निवाने का दिनेवारी निवाया है इसलिए मैं आप तमाम लोगों से याग्रह करना चाहता हूँ कि यह जो हमारी दिन परती दिन की समस्याएं है जो सिख्षा का सवाल है, जो रोजगार का सवाल है जो किशानों के फसल के दाम का सवाल है नौजवानों के काम का सवाल है हिंदो हिया मुशल्मान हो उसके आत मुशल्मान का सवाल है इसके हमको एक जिट होने की जुरुद्ध है अच्छा सरकारी विश्विद्याल्या बचा है आज उसको समाथ करने की कोशिश की जा देंगे और क्या माहल बनाया जा रहा है क्या बोला जा रहा है आप लोग टीवी पे देखें होंगे कि जेन्यू के भीतर किस बेरहमी से विद्यार्थियों को फीटा गया है क्या मांग रहे हैं बेचारा कह रहे हैं कि यह जो बढ़ी हुई फीश है इसको वापस ले लीचे तो क्या माहल बनाया कि कहां जादा बढ़ाया है दस रुपया से 300 रुपया बढ़ाया है यह जूट है यह बैमानी है मैं उस उनिवस्टी में पढ़ करके आया हूं प्यश्डी करके मैं आपको बताता हूं अभी हर स्टूडेंट को परती माह 3,321 रुपया खर्च होता है इसके बाद जो फीश बढ़ाई गई है उसमें 7,000 से ले करके 8,000 रुपया उनको परती माह खर्च करना पड़ेगा खिसान मजदूर चाही की नहीं ठेला एक साच अबने हो जों उसके बाद उसका उसमें एडमिशन होता है और जो एडमिशन होगा तो जो परिवार की मासिक आंदनी 10,000 रुपया है वो एक बच्चा पे 7 से 8,000 रुपया किसे खर्च करेगा सो भावी प्रूप से वो नहीं पढ़ा पाएगा तो प्राइबेट इन्वस्टी से आप पहले ही तरीबों को बाहर कर चुपे हैं तो कि वहाँ प्यजडी करने में 10,000,000 रुपया लगता है सरकारी उन्वस्टी से जो बच्चे प्यजडी कर रहे हैं आप उसको भी उसका पढ़ने का अधिकार उससे छीड लेना चाहते हैं तर कि क्या दे रहे हैं वहाँ एंटी नेशनल पैदा होता है एक पास सोच करके बताईए कि अगर उस इन्वस्टी में एंटी नेशनल पैदा होता है तो हर साल रास्पती उस इन्वस्टी को बेस्ट उन्वस्टी का अवाड क्यों देते हैं एंटी नेशनल पैदा करने के लिए देश का मान सम्मान अभी बढ़ा है पूरी दुनिया में कि एक भारतिया आदमी को नौवल पुरुस्कार मिला है तो तो जेन्यूस ही पढ़ा हुआ है और आप कहते हैं कि वह इंवस्टी एंटी नेशनल पैदा किया करता है तो दो-दो मंतरी मोदी जी की सरकार में मंतरी हैं वो भी एंटी नेशनल है क्या वित मंतरी और विदेश मंतरी वो भी जेन्यूस से पढ़े हुए है आप किसी भी विवाद में जाकर के देख लीजिए जो सबसे बरे पद पे आपको पदा अधिकारी मिलेगा पॉले जो में आ करके वो अपनी सेवा दे रहे हैं